ca inter September 24 की एग्जाम के लिए आज हम आपको बताने वाले हैं Taxation सब्जेक्ट के ऐसे टॉपिक्स जिसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 87 प्लस मार्क्स का पेपर। सो लेट्स बिगिन, शुरुआत करते हैं कि क्या-क्या चीजें आपको डिस्क्रिप्टिव में पूछी जाएगी और क्या-क्या चीजें आपको एमसीक्यू में पूछने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है, आगे के जितने भी अटेम्प्ट्स गए उसके भी हमने अपलोड किए थे, तो वो प्रिडिक्शन भी है और पेपर भी है, ताकि आपको पता चले कि भैया कितना जबरदस्त एनालिसिस करके हम आपके साथ शेयर करते हैं। और टेलीग्राम पे तो भैया चैप्टर में कौन सा चीज पूछा जाने के चांसेस है ना, वो कुछ चैप्टर्स के मैं पहले से ही बता देता हूँ, तो वो भी लास्ट टाइम मैंने किया था, तो काफी स्टूडेंट्स को बहुत बेनिफिट हुआ था। तो टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना। लेट्स बिगिन, शुरुआत करते हैं कि भैया क्या क्या चीजें आपको भैया यहाँ पे ध्यान में रखनी है। सबसे पहले बात करते हैं हम इनकम TAX के बारे में, तो डिस्क्रिप्टिव के बारे में बात करता हूँ, एमसीक्यू के बारे में बाद में बात करूंगा। डिस्क्रिप्टिव में अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले आपका रेसिडेंशियल स्टेटस आपके लिए हॉट फेवरेट भैया, तो वो तो तुमको करना ही करना है। बट प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को आती है भैया कौन सा हेड करूं यार, बहुत बड़ी दिक्कत है। सैलरी एंड एचपी आपके अटेम्प्ट के लिए September 24 के लिए आपको ये करके जाना है और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहले तो चैप्टर नंबर 4 की अगर मैं बात करूं तो उसमें आपको क्लबिंग एंड डिडक्शन, ये दो चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको हर हाल में करके जाना है डिस्क्रिप्टिव पार्ट के लिए। एंड यस, चैप्टर 5 में अगर मैं बात करूं तो आपको टीडीएस देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। And yes, question chapter number 7 जो होता है वो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही, वो तो आपके लिए पूछा ही जाता है। इतनी चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है, residential status, salary and HP हर हाल में करके जाइएगा भैया। क्लबिंग डिडक्शन का पोर्शन आपको देखने को मिलेगा। एंड यस, टीडीएस एंड आपका जो फाइनल क्वेश्चन होता है पूरा का पूरा वो आपको एक अच्छे से करके जाना है। अब आप कहोगे भैया एमसीक्यू भी बता दो, तो एमसीक्यू भी बता देते हैं। देखो कई सारे लोग ना बोलेंगे कि भैया तुमने तो हमको टॉपिक बता दिया, बट इस टॉपिक में भी काफी सारी चीजें हैं, एग्जैक्टली कौन सी सेक्शन कहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस है, अगर वो बता देते तो हमारे लिए तो और इजी हो जाता। तो यस मेरी पॉजिटिव आर्मी आपके लिए वो भी रेडी है। 100 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस एंड उसके आंसर्स हमने आपके लिए बना दिए हैं, जिसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अराउंड 70 मार्क्स का पेपर। लास्ट के अटेम्प्ट के रिव्यूज की लिंक भी मैं कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहां से आप लास्ट अटेम्प्ट के रिव्यूज देख सकते हो। जब स्टूडेंट एग्जाम देके आते हैं ना तो मैसेजेस भेजते हैं कि भैया इतने मार्क्स का पूछा गया, इतना कवरेज था, तो वो सब रिव्यूज है। ये 100 and 120 most important questions and answers आपको हर हाल में करके जाना है, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। आपको ये क्वेश्चन अब से बस यही चीजें पढ़नी है भैया, यही चीजें पढ़नी है। और इसके साथ साथ आपको इस अटेम्प्ट का rtp mtp अगर आपने इतना कर लिया इनफ है एग्जाम को क्लियर करने के लिए। इसमें से आप डेफिनेटली 65 टू 70 मार्क्स का एक्सपेक्ट कर सकते हो। लिंक आपको कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करिए और आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन या तो वेबसाइट पे आपको इमीडिएट एक्सेस मिल जाएगा। आपको जहां पे भी एक्सेस चाहिए मिल जाएगा। आप डिवाइस चेंज कर सकते हो, मोबाइल से पीसी, पीसी से मोबाइल, आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से पढ़ाई कर सकते हो। बस आपको पढ़ने हैं ये क्वेश्चंस एंड आपको एग्जाम में क्लियर होना है। तो ये क्वेश्चंस ग्रुप वन एंड ग्रुप टू दोनों के लिए रेडी है। अगर आपको ये एक सब्जेक्ट के लिए जाना चाहते हो तो भी आप इसे परचेज कर सकते हो। बहुत मिनिमम प्राइस रखा है एंड स्टूडेंट के रिव्यूज मैंने दे दिए, उसको देख के ही परचेज करने का भाई, ठीक है। और ऐसा नहीं होना चाहिए कि लास्ट के रिजल्ट जब टेलीग्राम चैनल पे तुम हो और एग्जाम के बाद जब मैं रिव्यूज भेज रहा हूं तब आपको ऐसा लगे कि यार लिंक सामने था, बस क्लिक करने की देरी है। काश हमने भी क्लिक कर लिया होता तो हमारा पेपर भी इतना मैच होता और जबरदस्त पेपर गया होता। तो आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए सिलेक्ट किए गए हैं अपडेटेड आंसर्स के साथ, तो आप इसे जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा एंड जरूर से इसको पढ़िए। आपको विद इन फाइव सेकेंड्स आपको एक्सेस मिल जाएगा जैसे ही आप एनरोल करते हो। ये हो गया इनकम TAX का भैया आपका कौन सा पार्ट हो गया भैया, डिस्क्रिप्टिव पार्ट। अगर मैं एमसीक्यू की बात करूं तो एमसीक्यू में आपको जो ध्यान में रखना है वो है एक तो TCS, capital gain and IFOS, ठीक है। तो ये वाली जो चीज है ना, कैपिटल गेन एंड आईफोस, ये एमसीक्यू के लिए मैं बोल रहा हूं भैया आपको। एंड यस टीसीएस वाला पार्ट, ये जो तुमको है ना भैया, ये तुमको ध्यान में रखना है जिसमें से तुमको एमसीक्यू बनने के चांसेस है, ठीक है। तो इतनी चीजें तुमको एमसीक्यू के लिए और डिस्क्रिप्टिव के लिए भी आपको बता दिया, तो उस हिसाब से आप अपना प्रिपरेशन कर सकते हो। अब सीधे बात करते हैं भैया सेकंड पार्ट के ऊपर कि सेकंड पार्ट में से भैया क्या-क्या चीजें पूछने के चांसेस है और कैसे-कैसे चीजें आने के चांसेस है। सो लेट्स बिगिन। बात करते हैं कि यहाँ पे आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको देखना है भैया एक आरसीएम वाला जो चीज है रिवर्स चार्ज, ये तुमको बहुत बढ़िया तरीके से करके जाना है। एक एग्जेम्पशन वाला चीज है, ठीक है, ये दो चीजें आपको बहुत बढ़िया तरीके से करके जाना है। इसके साथ साथ अगर पीछे आ जाओ, पीछे की अगर मैं बात करूं यहाँ पे क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा आपका टाइम ऑफ सप्लाई वाला जो है इस बार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम ऑफ सप्लाई वाला, तो ये आप जरूर से करके जाइएगा। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपका जो है टीडीएस, टीसीएस एंड आईटीसी, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना जरूरी है। कौन सा कौन सा भैया, TDS, TCS and input tax credit, ठीक है। तो इतना चीजें तुमको करके जाना है, ठीक है। ये बहुत ही बढ़िया है, तुम्हारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं September 24 की एग्जाम के लिए, तो तुमको इन चीजों को भैया मिस नहीं करना है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये चीजें तुमको कहाँ किसके लिए ध्यान में रखना है, डिस्क्रिप्टिव पार्ट के लिए। अगर मैं आपको बात करूं कि भैया एमसीक्यू के लिए क्या-क्या चीजें आने के चांसेस हैं, तो एमसीक्यू के लिए अगर मैं बात करूं तो एक कॉम्पोजिट लेवी, ठीक है, ब्लू से मैं कर रहा हूं, दैट्स एमसीक्यू के लिए, ठीक है, आ जाइए। और अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि तुम्हारा जो है वो, अ, वैल्यू ऑफ सप्लाई वाला है, वो एक तुम्हारे एमसीक्यू के लिए आने के बहुत ज्यादा चांसेस है इस बार, इसके साथ साथ ई वे बिल, इसमें एमसीक्यू बनने के चांसेस हैं, ठीक है। तो इतना चीजें तुमको करके जाना है एमसीक्यू पार्ट के लिए। तो यहाँ पे जो मैंने TAX के लिए बताया हुआ है, इनकम TAX के लिए एंड जीएसटी दोनों के लिए मैंने बता दिया है। बाकी अगर आपको ऐसा है कि नहीं भैया हमको तो क्लियर करना ही है, एग्जेम्पशन लेके आना ही है TAX में, तो आपके लिए 100 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए रेडी हैं। लिंक आपको कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करना। अभी भी टाइम कम नहीं है, आपके पास टाइम है। आप इस 100 120 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को आप एक से डेढ़ दिन में इजीली कंप्लीट कर सकते हो। तो जरूर से आप इसे एनरोल करिए एंड इसे पढ़ाई शुरू कर दीजिए। आई होप आपको ये video बहुत हेल्पफुल लगे। अगर यस तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आगे कौन से सब्जेक्ट के आपको ऐसे टॉपिक्स चाहिए जिससे आप ज्यादा स्कोर कर सको। Thank you so much, जय हिंद।